ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम सुपर सॉफ्ट और सुपर टेस्टी nariyal ke laddoo की रेसिपी, जिसे हम सिर्फ चार चीज़ों से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो nariyal ke laddoo बनाने के लिए हमें चाहिए दो चम्मच देसी घी, चुटकी भर छोटी इलायची का पाउडर उसे फ्लेवर देने के लिए 250 ग्राम कोकोनट पाउडर, और अगर हम कटोरी से नाप करें तो ये तीन कटोरी कोकोनट पाउडर है। इसके बाद हम लेंगे साढ़े तीन सौ ग्राम condensed मिल्क। तो चलिए सबसे पहले गैस पर एक पैन रख लेते हैं और अब इसमें ऐड करेंगे देसी घी। सिर्फ दो चम्मच देसी घी से हम इन लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए घी को थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है और इसमें ऐड कर देंगे तीन कटोरी कोकोनट पाउडर। कटोरी से माप इसलिए बताया है कि कई बार घर पे वेइंग स्केल नहीं होता, तो आप इसे आसानी से कटोरियों से नाप कर कर भी बना सकते हैं। तो देखिए गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे, वरना कोकोनट पाउडर जल जाएगा। ये बहुत हल्का होता है तो बहुत ही जल्दी से जल भी जाता है और हल्के हाथ से इसको हम भून लेंगे। बहुत थोड़ा सा ही भूनना है, सिर्फ तीन से चार मिनट। इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री होता है और अगर आप इसे सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। पर आपका एक सब्सक्राइब बटन मेरे लिए बहुत महत्व रखता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए नारियल भी बहुत अच्छे से भुन गया है और इसकी धीमी धीमी खुशबू भी आ रही है। चलिए अब इसमें ऐड कर लेते हैं चुटकी भर छोटी इलायची। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम उसी कटोरी से नापकर इसमें condensed मिल्क ऐड कर लेंगे। condensed मिल्क में चीनी पहले से ही मिली होती है तो हमें अलग से चीनी डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो condensed मिल्क यहाँ पे थोड़ा सा थिक होता है, तो इस तरीके से प्रेस करते हुए हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे किस शहर से देख रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बस पाँच मिनट ही हम इसे मिक्स करेंगे और हमारा ये डो कढ़ाई छोड़ना शुरू कर देगा। ये nariyal ke laddoo बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आपको गणपति भगवान को भोग लगाना है और आपके पास ज़्यादा समय नहीं है लड्डू बनाने के लिए, तो आप इस तरीके से मोदक बनाइए और इनका भोग लगाइए। देखिए ये डो तैयार हो गया है और अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और एक प्लेट में इसको निकाल लेते हैं।
ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो इस प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे दो से तीन मिनट ठंडा करने के लिए रख देते हैं। फिर हम इसके लड्डू बनाएंगे। nariyal ke laddoo बनाना इतना आसान होता है कि कोई बिगनर भी इन्हें बना सकता है, क्योंकि इनमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है और ना ही ज़्यादा तामझाम फैलता है। तो देखिए डो थोड़ा ठंडा हो गया है और यहाँ पे मैंने 50 ग्राम गोले का बुरादा और लिया है। इसको एक प्लेट में कर लेंगे और अब इसके लड्डू बना लेंगे। तो थोड़ा सा डो हाथ में ले लेंगे और इस तरीके से इसको लड्डू का शेप देंगे। देखिए इसमें कितनी चिकनाई है, मेरे हाथ एकदम चिकने हो गए हैं। बहुत हल्के हाथ से हमें लड्डू बनाने हैं और इस तरीके से इन्हें घुमाकर एक सार कर लेना है। अब इन लड्डू को गोले के बुरादे में रखेंगे और इसको घुमा लेंगे तो इस पर ये बुरादा आसानी से चिपक जाएगा। देखिए ये लड्डू बनकर एकदम तैयार है। तो चलिए इसी तरीके से हम बाकी सारे लड्डू भी तैयार कर लेते हैं। अगर आप एक साथ दो लड्डू बना सकते हैं तो ये लड्डू और भी जल्दी बनकर तैयार हो जाएंगे। मिनटों में ये लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं और आप इन्हें बनाकर फ्रिज में स्टोर कर लीजिए। ये पंद्रह दिन भी ख़राब नहीं होते हैं और सभी को ये लड्डू बहुत पसंद आते हैं। बस ध्यान रहे इन्हें हमें हल्के हाथ से बनाना है। अगर आप इन्हें ज़्यादा प्रेशर से बनाएंगे तो लड्डू शेप नहीं ले पाएंगे। और इसी तरीके से हम बाकी सारे लड्डू भी तैयार कर लेंगे। और इस समय गणपति बापा आए हुए हैं तो आइए कुछ लड्डू को हम मोदक की शेप देते हैं। तो फिर से हम थोड़ा सा डो हाथ में लेंगे और इसको इस तरीके से प्रेस करते हुए एक साइड लगा देंगे और इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी थोड़ा सा डो लगा देंगे। फिर इसे बंद कर देंगे और अच्छे से प्रेस कर लेंगे और नीचे से भी हम इसे अंदर की साइड प्रेस करेंगे ताकि प्रॉपर मोदक शेप ले सके। तो चलिए इसको डीमोल्ड कर लेते हैं और देखिए ये मोदक की शेप में भी कितने सुंदर लग रहे हैं और एकदम परफेक्ट मोदक तैयार हुआ है। तो लग रहा है ना ये कितना स्वादिष्ट। चलिए कुछ मोदक बना लेते हैं और कुछ लड्डू तैयार कर लेते हैं। मैंने आप लोगों के साथ काफ़ी तरीके की मोदक की रेसिपीज़ को शेयर करा है, जिसे स्टफ़ पान मोदक है, केसर ड्राई फ्रूट मोदक है, मलाई मोदक और मिल्क पाउडर मोदक। सभी वीडियोस के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप प्लीज़ उन्हें भी जाकर ज़रूर देखिएगा। इन मोदकों पे भी मैंने कोकोनट पाउडर को लपेट दिया है। तो देखिए ये कोकोनट पाउडर हमारा बच गया था, इसको साइड रख देते हैं। और यहाँ हमारे सभी लड्डू और मोदक बनकर तैयार हो गए हैं।
चलिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। और ये देखिए कितने सॉफ्ट और कितने डिलीशियस ये लड्डू तैयार हुए हैं। तो लग रहे हैं ना स्वादिष्ट? ये एकदम इंस्टेंट रेसिपी है। जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो या फिर आपके घर में कोई गेस्ट आने वाले हों तो आप इन लड्डुओं की रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करिए। ये लड्डू बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार भी हो जाते हैं। ये मोदक की शेप में भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए और बप्पा का भोग लगाइए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री होता है और ये मेरे लिए बहुत मायने रखता है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care. आप मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. Bye bye, thank you for watching.